अंदर लगता है ऑक्शन चल रहा है, ज़रा चल के देखना पड़ेगा। आंटी जी किस चीज़ का ऑक्शन चल रहा है?
अरे वो ही डायमंड का चल रहा है।
अच्छा मैंने आंटी जी से बात कर ली, वो बता रही है ये डायमंड पूरे वर्ल्ड में सिर्फ एक है, उसी का यहाँ पे ऑक्शन चल रहा है और एक अंकल यहाँ पे एक करोड़ और एक अंकल एक लाख देने के लिए तक रेडी है। अरे ये कौन आ गया?
हैंड्स अप, चुपचाप सब लोग हैंड्स अप कर लो।
हाँ, मुझे तो बड़ा डर लग रहा है। मेरे पास है तो पिस्टल, अगर मैंने मौके पे चलाई उसके पास मुझसे भी बहुत ज़्यादा खतरनाक खतरनाक वेपन्स है, वो मुझे ही ठोक देगा। अरे मुझे तो बड़ा डर लग रहा है वो डायमंड ना चुरा के ले जाए।
आ, वो डायमंड चुरा के ले जा रहा है, कोई उसको पकड़ो पकड़ो।
हाँ मुझे ही जाना पड़ेगा उसको पकड़ने। अरे वो तो लैम्बोर्गिनी में बैठ के भज रहा है, मुझे भी जल्दी से अपनी लैम्बो में यहाँ पे बैठना पड़ेगा। मेरी तो लैम्बो है नहीं, मैं तो ऐसे ही देखने आया था। सॉरी ऑक्शन वालों, मैं तुम्हारी लैम्बोर्गिनी लेके जा रहा हूँ तो, लेकिन मैं डायमंड ज़रूर बचा के लाऊंगा। अब मुझे यहाँ से जल्दी से अपनी लैम्बो को भजाना पड़ेगा। वो अरे कितनी ख़तरनाक लुक्स है लैम्बोर्गिनी सियान के। जो भी बोलो, वो जो ऑक्शन लगा रहे थे वो, वो काफ़ी ज़्यादा पैसे वाले थे, तभी इतनी अच्छी अच्छी गाड़ियाँ बाहर एक से एक लैम्बोर्गिनी, ये वाली वो वाली, यही वाला घर है लगता है, इसी के अंदर छुपा हुआ होगा। उसके घर के बाहर तो सिक्योरिटी लेवल नेक्स्ट लेवल है। और अगर मैंने यहाँ पे कुछ भी गलती की तो मैं गया। अ, मुझे यहाँ पे स्नाइपर ले लेनी चाहिए। इतनी सारी सिक्योरिटी, अरे भाई साहब कौन सा आर्मर पहन रखा है इन लोगों ने, मर कैसे नहीं रहे ये? पता नहीं, इसकी सिक्योरिटी काफ़ी ज़्यादा खतरनाक है भाई साहब। ये तो अपने यहाँ का सबसे बड़ा माफिया लग रहा है। अब मुझे यहीं से ही चल के इसके कनपट्टी के नीचे मुझे यहाँ पे अपनी गन बजानी पड़ेगी। या मैंने उसको मारा, अरे वो आ रहा है अपनी ए के फोर्टी सेवन लेके। किसी को भनक भी नहीं पड़ी। जब तक वो लोग आते हैं तब तक इसका गेम मैं ख़त्म कर दूंगा, जब तक वो सारे नमूनों को पता लगेगा। अरे उन सबको पता लग गया, मुझे ऐसे भाग के अंदर जाना पड़ेगा।
हैंड्स अप।
अच्छा अच्छा ठीक है, ये है आर या पार। अगर तुमने जरा सी भी गलती की तो तुम मर जाओगे।
तुम्हें क्या लगा कि तुम नहीं मरोगे?
हमने तुम्हें चारों तरफ से घेर लिया है, तुम भाग नहीं सकते। चुपचाप अंदर आ जाओ वरना तुम्हारे लिए अच्छा नहीं होगा, तुम मर जाओगे।
अच्छा ठीक है, मैं अंदर आ रहा हूँ।
हाँ, ये आर या पार का खेल है, जि, जिसने गोली मत चलाना। लेकिन मैंने तुम्हें चारों तरफ से घेर लिया है और स्नाइपर से भी मैंने तुम्हारे हेड पे ले लिया एम। अगर ज़रा सी भी होशियारी की तो यही पिस्टल तुम्हारे सीने में उतार दूंगा। अगर ज़रा सी भी होशियारी की। आ! उसने वो तो चीटिंग कर गया। उसने तो कहा था कि वो मेरे साथ चल रहा है, लेकिन अब वो मेरे ही पीछे आ रहा है। खूब सारी गन्स लेके आए, भजना पड़ेगा वरना मेरा गेम। अरे वो आ रहा है मोटू चंदा।
अच्छा ये ले, ये ले।
आ, उसने मुझे मार डाला।